हेलो स्टूडेंट्स, तो आजकल के लेक्चर में हम बात कर रहे हैं वायरल डिजीज़ की और आजकल मैं थोड़ा कम कम डिजीज़ तुम्हें पढ़ा रही हूँ। हर एक लेक्चर में लाइक तीन डिजीज़ जो हैं वो मैं कवर करती हूँ, नहीं कई बार मैं ज़्यादा भी कवर करूँगी, लेकिन जब आपको जितनी भी डिजीज़ पढ़ाई जाती हैं तो आपको वो अच्छे से पढ़नी है, उनके बारे में सिम्टम्स भी जानने हैं। मेक श्योर कि आपको कॉजल ऑर्गेनिज्म और जो आ, मतलब बीमारी है और उसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म हो उसके बारे में जानकारी पूरी पूरी होनी चाहिए, ठीक है। देखिए अब तक जो कौन कौन सी आती है, polio, rabies, viral hepatitis, chikungunya, dengue fever, okay, common cold और राइनाइटिस इसको हम कहते हैं, influenza, small pox, chicken pox, mumps and then measles, rubella. देखिए रुबियोला डिजीज अलग है, रुबेला जर्मन मीजल्स अलग है। जैसे नाम क्या लगता है, मीजल्स मतलब जर्मन मीजल्स, रुबेला मतलब रुबियोला डिजीज। तो यहाँ ध्यान रखिएगा कि जर्मन मीजल्स जो है वो रुबेला है और मीजल्स जो है वो रुबियोला डिजीज है, ठीक। Yellow fever, SARS, swine flu, genital herpes and genital warts. ये हर रोज़ आपको इसीलिए दिखाती हूँ ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए कि हाँ ये ये बीमारियाँ हैं, ये ये बीमारियाँ हम पढ़ रहे हैं। यहाँ तक हमने क्या पढ़ लिया है, यहाँ तक हमने सिर्फ और सिर्फ पोलियो को कवर किया है, उसके अलावा कुछ भी नहीं। तो आप जानते हैं पोलियो का पॉजिटिव एजेंट हम पोलियो वायरस ही कहते हैं। पोलियो को और क्या कहा जाता है, इन्फेंटाइल पैरालिसिस या फिर पोलियोमाइलिटिस, ठीक है। एंड then कि आ, क्या दवाई देते हैं, किसने पहला वैक्सीन दिया है, क्या कौन सा सिस्टम हमारी बॉडी में कौन से सिस्टम को पोलियो वायरस अफेक्ट करता है, तो आपको याद रखना है कौन सा सिस्टम, नर्वस सिस्टम को पोलियो वायरस अफेक्ट करता है, ठीक है। जो भी छोटी छोटी जानकारी आपने पढ़ी है वो याद करनी है। चलिए आज हम पढ़ते हैं रेबीज़ के बारे में। जनरल पहले बता दूं, रेबीज़ जो है बेटा वो कुत्ते के काटने से, बंदर के काटने से, ठीक है, या भेड़िए के काटने से होता है, ठीक। क्या होता है कि कोई भी डॉग या मंकी जिसमें कि रेबीज़ वायरस पाया जा रहा है, अगर वो हमें काटते हैं तो हमें रेबीज़ होगा। रेबीज़ में क्या होता है बच्चा, देखो सुन लो मेरी बात, अगर टाइम से ट्रीटमेंट ना लिया हो, ठीक है, शुरू में आपको पता है ना कुत्ते के काटने पे फोर्टीन डेज पहले इंजेक्शन लगाए जाते थे, फोर्टीन इंजेक्शन लगाए जाते थे। अब खैर फोर्टीन इंजेक्शन नहीं लगाए हैं, हमारी टेक्नोलॉजी जो है वो बढ़ चुकी है, लेकिन अभी भी कहीं कहीं फोर्टीन इंजेक्शन्स ही अभी लगाए जाते हैं, ठीक है। अगर वो सही से ट्रीटमेंट ना लिया जाए, शुरू में पता ना चले कि रेबीज़ है, तो एकदम से जब रेबीज़ होता है उसके बाद इंसान का बचना मुश्किल हो जाता है, नहीं बचता है। जो रेबीज़ जिसको हो जाता है उस इंसान का बचना मुश्किल हो जाता है। देखिए, the virus is introduced in the body By the bite of rabid dogs usually. Rabid dog, और जिनको पागल कुत्ता कहा जाता है ना कि वो भौंकते रहते हैं इधर उधर, ऐसे दौड़े होते हैं, किसी पे भी, किसी को भी काटने को दौड़ते हैं, पागल बोलते हैं ना ये कुत्ता तो पागल हो गया है करके, ठीक। तो रेबिड डॉग के काटने से जो है वायरस हमारी बॉडी में चला जाता है। इसके साथ साथ मंकीज, जैकल्स, वॉल्स, कैट्स, इन सब के काटने से भी जो है वो वायरस हमारी बॉडी में जा सकता है। साइंस और सिम्टम्स क्या आते हैं, ठीक है। सबसे पहले याद रखिएगा कि जब कुत्ता हमें काटता है उसके काटने के 10 दिन बाद सिम्टम्स आना शुरू होंगे, और कई बार तो ऐसा भी होता है कि एक साल तक कोई सिम्टम्स नहीं आते हैं। मतलब डॉग ने आपको काटा और एक साल तक आपको कोई सिम्टम्स नहीं आएँगे, और अल्टीमेटली आपको एक साल बाद जब पता चलेगा तो वायरस आपकी बॉडी में काफ़ी ज़्यादा मल्टीप्लाई हो चुका होगा and it will lead to the death of that person. मैं एक बताती हूँ, मतलब एक आईएएस अधिकारी थे, ठीक है, उनको कुत्ते ने काटा तो एक साल पहले काटा था, लेकिन उनको कुछ हुआ नहीं था, वो ठीक थे और हल्का सा खरोच ही लगी थी। मतलब, अ, पता नहीं उनका ही अपना कुत्ता बाहर के कुत्तों के साथ जाता होगा और वो उसी के खेलते हुए उनको खरोच सी लगी थी, ठीक। वो ठीक थे, उन्होंने इतना नहीं ये किया क्योंकि उन्होंने सोचा कि मेरा अपना ही पालतू कुत्ता है, खरोच तो लगती रहती है। और थोड़े टाइम के बाद जब एक साल होने को आया तो उनमें थोड़े थोड़े सिम्टम्स आने लगे। पानी से डर लगता है ऐसे लोगों को। जब उन्होंने डॉक्टर को बताया तो डॉक्टर ने कहा कि क्या आपको कभी किसी कुत्ते ने काटा था? तो उन्होंने बताया काटा नहीं था। उन्होंने पूरा इंसिडेंस याद किया और कुछ टाइम के बाद उनकी जो थी वो डेथ हो गई और उनका बता कुत्ता भी मर चुका था। उससे पहले उनका कुत्ता भी मर चुका था। उनसे पूछा गया कि आपका कुत्ता जिंदा है या मर चुका है? उन्होंने कहा वो भी मर चुका है। तो डॉक्टर ने कहा कि आपको रेबीज़ है, क्योंकि अगर आप अपने कुत्ते के साथ खेल रहे थे, वो थोड़ा सा लगा आपको, उस कुत्ते को शायद वो बाहर गया होगा, रेबिड हो चुका होगा और कुछ टाइम में उसकी भी डेथ हो गई थी। और थोड़े टाइम बाद, एक साल बाद जब उनको सिम्टम्स आना शुरू हुए तो जो अधिकारी थे उनकी भी डेथ हो गई, ठीक है। तो कितना 10 दिन से लेके एक साल तक का इंक्यूबेशन पीरियड आएगा। कितना आएगा? From 10 days to 1 year जो इंक्यूबेशन पीरियड होगा। अब सबसे जो सेकंड पॉइंट है कि क्या होता है, fear of water is the most important characteristic symptom of this disease. याद रखेंगे आप कि पानी से डर लगता है, जिसको रेबीज होता है उसको पानी से डर लगता है, ठीक है। मुंह से जो है वो थूक निकलने लगता है, ठीक, बहुत ज़्यादा सर में दर्द होती है, बहुत हाई फीवर आता है, ठीक है, कभी खाना नहीं खाया जाता, कोई पानी पीना मुश्किल हो जाता है, ठीक, एकदम से आप बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं, एकदम से बहुत डिप्रेस्ड हो जाते हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो साइन आता है रेबीज़ का वो है पानी से डर लगना और मुंह से जो है वो थूक बाहर निकलता रहता है। तो देखिए other symptoms are saliva from the mouth, severe headache, high fever, alternating period of excitement and depression, inability to swallow even fluids. क्या होता है, बहुत पानी से डर लगता है, बहुत मुंह से ऐसे थूक थूक निकलता रहता है। देखिए पेशेंट है, इसके मुंह से अगर आपको क्लियरली नहीं दिख रहा है तो थूक निकल रहा है, ठीक। बहुत सर में दर्द होता है, बहुत तेज़ बुखार आता है, एकदम से आप एक्साइटेड हो जाते हैं, एकदम से आप बहुत शांत हो जाते हैं और इवन आप कोई भी फ्लूइड भी नहीं निगल पाते हैं, इतनी हालत ख़राब हो जाती है रेबीज़ में। अब प्रिवेंशन कैसे की जा सकती है? तो प्रिवेंशन के लिए देखिए, अब आप गली मोहल्ले में सारे कुत्तों को तो इम्यून कर नहीं पाते हो, करते भी नहीं होंगे, पर कंपल्सरी इम्यूनाइजेशन होता है। जितना भी डॉग्स एंड कैट का पॉपुलेशन है उनकी बॉडी में जो है उनको इंजेक्शन लगवाना चाहिए। लगवाते हैं ना डॉग्स और कैट को इंजेक्शन, तो सारी जो डॉग और कैट की पॉपुलेशन है उनको इंजेक्शन लगवाना चाहिए, ठीक है। और जैसे आपने, आपको अगर खरोच लग गई है तो इमीडिएटली उस खरोच को, या काट लिया है, काट तो लिया है वो तो ज़्यादा बड़ी बात है, अगर थोड़ा सा खरोच भी लगी है इमीडिएटली उस खरोच को साबुन से और पानी से धो दीजिए, ठीक है। और उसके बाद पेशेंट को डॉक्टर के पास ले जाइए, एंटी रेबीज वैक्सीन जो है लगवा दीजिए, ठीक है। और जो पालतू जानवर है आपका उसको 10 दिन तक जो है वो देखना पड़ता है, ठीक, क्योंकि ये श्योर करने के लिए कि इसको रेबीज़ वायरस तो नहीं है। रेबीज़ वायरस में ऐसा होता है कि वो थोड़ा मरने वरने भी लगता है अगर इसको रेबीज़ वायरस होता है तो, आ, मतलब कुछ ऐसे सिम्टम शो करता है पेट, ठीक है। आपको काटने के बाद, मतलब कुत्ते ने आपको काटा, उसके बाद 10 दिन तक उसको देखना होता कि कहीं ये मर तो नहीं गया, ठीक तो है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है वो आपका पेट ही हो, बाहर से आपको किसी भी कुत्ते ने काटा है उसको 10 दिन तक चेक करना पड़ता है वो है या नहीं है, उस कुत्ते का बिहेवियर तो चेंज नहीं हुआ है अगर उसको रेबीज़ है तो, ठीक। देखिए there should be compulsory immunization of dogs and cat population. Compulsory immune करिए, सबको इम्यून करिए। Immediately wash your wound with soap and water, घाव को साबुन पानी से धोइए। After this give anti rabies vaccine to the patient. Patient को एंटी रेबीज वैक्सीन दीजिए। And pet should be washed for ten days after it has bitten someone to make sure that it does not have rabies virus. जब किसी कुत्ते ने किसी इंसान को काट लिया है तो उस डॉग पे ज़रूर 10 दिन तक नज़र रखिए कि कहीं इसको रेबीज़ वायरस जो है उन है, है तो नहीं कहीं, है ना।
देखिए अब नेक्स्ट हम बात करते हैं हेपेटाइटिस की। मैम हेपेटाइटिस तो हमने पढ़ा था सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस में, लेकिन ध्यान रखिए जो हेपेटाइटिस है, हेपेटाइटिस बेटा वो बी, हेपेटाइटिस बी पढ़ा था, हम यहाँ ओवरऑल हेपेटाइटिस की बात करेंगे। जो हेपेटाइटिस है ना उसको और क्या कहते हैं हिंदी में, और क्या कहते हैं इसको, याद रखिएगा जॉन्डिस भी इसी को कहा जाता है। जो हेपेटाइटिस है इसको जॉन्डिस भी कहा जाता है, पीलिया भी कहा जाता है। ये पॉइंट याद रखना है, ये पॉइंट भूलना नहीं है कि हेपेटाइटिस को और क्या कहा जाता है, जॉन्डिस भी कहा जाता है, ठीक है। सिम्टम्स क्या आते हैं? फीवर आता है, एनोरेक्सिया, भूख नहीं लगती मतलब, उल्टी आती है, चक्कर आता है, पूरा जो आपका स्टमक है बहुत उसमें डिस्कम्फर्ट रहता है, मसल्स में, जॉइंट्स में पेन रहता है, जो स्टूल है, पॉटी है बहुत पीली आती है, यूरिन भी डार्क येलो हो जाता है। देखिए ये स्क्लेरा है, जो एरो लगा है ये स्क्लेरा है, जो आ, यहाँ पे मेम्ब्रेन आपको नजर आ रही है, क्या है ये स्क्लेरा है, ठीक है। स्क्लेरा जो है वो कैसी हो जाती है, पीली हो जाती है। क्यों हो जाती है? दरअसल जो ये हेपेटाइटिस का वायरस है ये हमारे किसको अटैक करता है, लीवर को अटैक करता है। जब ये याद रखना, हेपेटाइटिस जो है वो किसको अटैक करता है, लीवर को अटैक करता है। और जब ये हमारे लीवर को अटैक करता है तो लीवर सेल्स जो हैं बर्स्ट होती हैं, फिर उनसे दो कंपोनेंट निकलते हैं, बिलीरुबिन एंड बिलीवर्डिन, और यही फिर हमारी ब्लड वेसल्स को और ये पूरा हमारी आंखें वांखें जो होती हैं, हमारी स्किन जो होती है उसको पूरा येलो येलो कर देता है। क्या हुआ? हेपेटाइटिस कहाँ अटैक करता है, बोलिए जल्दी से, अटैक करता है ये लीवर पे, ठीक है। तो छह तरह के हेपेटाइटिस वायरस होते हैं, hepatitis A, B, C, D, E, G. सबसे जो खतरनाक होता है, मोस्ट डेंजरस जो होता है वो कौन सा है? मोस्ट डेंजरस जो है, मोस्ट डेंजरस, ठीक, वो कौन सा है? हेपेटाइटिस बी सेक्सुअली ट्रांसमिट होता है। क्या बताया मैंने, मैंने यहाँ ऐड करना भूल गई हूँ, आपको याद रखना है कि हेपेटाइटिस जो है, हेपेटाइटिस में क्या होता है, सॉरी मैं रेबीज पे चली गई थी। हेपेटाइटिस का जो वायरस है वो लीवर पे अटैक करता है। लीवर पे जब अटैक करता है तो लीवर की सेल्स जो हैं वो बर्स्ट होती हैं, तो कंपोनेंट रिलीज करती हैं। कौन कौन से कंपोनेंट जल्दी से बताइए, बिलीरुबिन एंड बिलीवर्डिन, ठीक। और फिर उन्हीं की वो जो है वो येलो कलर देते हैं पूरी बॉडी को, इसीलिए हेपेटाइटिस को पीलिया भी कहा जाता है। बुखार आएगा, भूख नहीं लगेगी, nausea, vomiting, epigastric discomfort, pain in muscles and joints are some of the symptoms.
ठीक है, कॉजल ऑर्गेनिज्म तो आप समझ ही गए होंगे कि कौन कौन से होते हैं, A B C D, influ A hepatitis A, hepatitis B, C, अलग अलग तरह के जो हैं वो हम आपको क्या देखने को मिलेंगे, हेपेटाइटिस के इन्फेक्शंस देखने को मिलेंगे। और बताइए सबसे डेंजरस जो है मैंने कौन सा बताया? मैं दो मिनट के लिए चुपचाप हो जाऊंगी, ठीक है, बताइए। हाँ दिख रहा है मैम हमें हेपेटाइटिस बी। काउजल ऑर्गेनिज्म पूछेंगे तो हिपैटो वायरस ही कहेंगे, ठीक है, कि कौन जो है वो काउज करता है हेपेटाइटिस को, तो हेपेटाइटिस ए बी इसी तरह से बोला जाता है, hepatitis A virus, hepatitis B virus, hepatitis C virus, ठीक है, या हिपैटो वायरस। हिपैटो का जो टर्म है वो कहाँ से रिलेटेड है? लीवर से रिलेटेड है, इसीलिए क्लियर हो जाता है कि हेपेटाइटिस वायरस जो है वो लीवर को इन्फेक्ट करता होगा, ठीक है। नेक्स्ट डेंगी और डेंगू, जैसे भी आप प्रोनाउंस करना चाहें, डेंगी जो है वो नॉर्मल प्रोनाउंसिएशन होता है, हम जनरली क्या बोलते हैं डेंगू। तो डेंगू जो है ये कैसे फैलता है? Dengue fever is caused by mosquito borne flavi ribovirus. Flavi ribovirus जो है ये काउज करता है डेंगू, लेकिन इसके लिए, इस वायरस के लिए वेक्टर कौन होता है? वायरस और dengue fever is transmitted by bite of Aedes aegypti, और इसको टाइगर मॉस्किटो भी कहा जाता है। देखिए किसकी बाइट से जो है वो डेंगू होता है, ईडीज इजिप्टाई मॉस्किटो के काटने से ही डेंगू होता है। अब बताइए मलेरिया किसके काटने से होता है? मलेरिया भी मॉस्किटो के काटने से होता है। कौन सा मॉस्किटो? फीमेल एनोफिलिस, ठीक है। और डेंगू ईडीज एजिप्टाई, जिसको टाइगर मॉस्किटो भी कहा जाता है, ठीक है। Aedes mosquito breeds in clean water and bites only during day time. याद रखिएगा ईडीज मॉस्किटो जो है वो सिर्फ साफ पानी में ब्रीड करता है। ब्रीड समझते हैं ना हम, जो इनका ब्रीडिंग होता है वो सिर्फ क्लीन वाटर में होता है। और ईडीज मॉस्किटो सिर्फ दिन के टाइम काटता है, रात के टाइम नहीं काटता है। और मॉस्किटोज को आप जितना भी चाहें कि क्या हो जाए, हटा दिया जाए, नहीं हटेंगे, ठीक है। मॉस्किटोज जो हैं वो उनको ख़त्म करना चाहेंगे आप तो ये ख़त्म नहीं होंगे। देखिए दो तरह क्या होता है, क्लासिकल डेंगू फीवर होता है और डेंगू हेमरेजिक फीवर होता है, ठीक है, एच है ये, ठीक है, डेंगू हेमरेजिक फीवर होता है और डेंगू क्लासिकल फीवर होता है, ठीक, क्लासिकल डेंगू फीवर याद रखेंगे कितने टाइप का होता है dengue, classical dengue fever and dengue haemorrhagic fever. अब क्या सिम्टम्स हैं क्लासिकल डेंगू फीवर के, ठीक, तो देखिए एकदम से बहुत ज़्यादा बुखार आता है, onset of high fever, sudden onset of high fever. और आपका जो माथा होता है, फ्रंटल जो आपका हेड है, ठीक है, फोरहेड, वहाँ बहुत सर दर्द होता है, ठीक। फिर आईज के पीछे, आई बॉल के पीछे जो है वो दर्द होता है। जो आई मूवमेंट जब आप करेंगे, अपनी आंखें इधर उधर घुमाएंगे तो वो दर्द बढ़ता ही जाएगा। आपकी मसल में और जॉइंट्स में भी काफ़ी दर्द होगा, भूख खत्म हो जाएगी, बॉडी पे रैशेस हो जाएंगे, उल्टियाँ और नौजिया जैसा आपको उल्टी लगेगी और नौजिया जैसा आपको फील होगा। एकदम से क्लासिकल डेंगू फीवर में क्या होगा, एकदम से हाई फीवर, सर दर्द होगा, आंखों के पीछे दर्द होना शुरू होगा, पूरी बॉडी में दर्द होना शुरू हो जाएगी, भूख खत्म हो जाएगी, बॉडी पे रैशेस हो जाएंगे और आपको चक्कर सा आने लगेगा और उल्टी सी आपको फील होगी, ठीक है। अब डेंगू जो हेमरेजिक फीवर होता है उसमें क्या होता है, देखिए इसमें नाक से, मुंह से और जो आपके मसूड़े हैं, गम्स हैं, ठीक है, उनसे खून निकलने लगता है। याद रखेंगे, ब्लीडिंग होने लगती है नाक से, मुंह से, गम से, ठीक है। और बहुत ज़्यादा पेट में दर्द होने लगता है, ठीक, और वॉमिटिंग होती है विद ब्लड और विदाउट ब्लड। मुंह से खून निकल भी सकता है, नहीं भी निकल सकता। और स्किन जो है वो क्लैम्पी सी हो जाती है, पीली पड़ जाती है, ठंडी पड़ जाती है, ठीक। बहुत ज़्यादा प्यास लगती है जब हेमरेजिक फीवर होता है, डेंगू हेमरेजिक फीवर होता है, मुंह सूख जाता है, आपकी पल्स जो है वो बिल्कुल वीक हो जाती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, बहुत ही आप असहज सा फील करते हैं, रेस्टलेसनेस होती है, प्लस कांस्टेंट क्राइंग जो है वो मतलब आंखों से पानी ही बहता रहता है, ठीक है। समझ गए कि नहीं? क्या ब्लीडिंग हुई क्लासिकल फीवर में? क्लासिकल फीवर में ब्लीडिंग नहीं होती है। डेंगू जो हेमरेजिक फीवर है उसमें ब्लीडिंग होती है, ठीक है। ब्लीडिंग होगी नोज से, माउथ से, गम से और स्किन से। बहुत दर्द होता है पेट में। अब ये ब्लीडिंग होने का रीजन क्या होता है? दरअसल जब हमारी जो ब्लड है ना, मतलब जब ये देखिए यहाँ मैं बताती हूँ कि ये एक ब्लड वेसल है, ठीक, ये है एक हमारी ब्लड वेसल। अब जब ब्लड निकलता है तो थोड़े थोड़े एक्सेसिव ब्लड जब जा रहा होता है तो कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा लगती रहती है, थोड़ा थोड़ा जो है ब्लड वेसल को आप खुद ही चोट लगती रहती है। अब जैसे ही हमारी ब्लड वेसल को चोट लगती है ना, एकदम से प्लेटलेट्स जो है वो एक्टिवेट हो जाती हैं और वहाँ पे एक प्लग बना देती हैं और हील कर देती हैं, ठीक। लेकिन हेमरेजिक फीवर में क्या होगा, वो प्लेटलेट्स नहीं बनेंगी, वो रोकेगा नहीं, फिर वहां पे क्या नहीं कर पाएगा, ब्लड को क्लॉट नहीं सही से कर पाएगा, और फिर एज अ रिजल्ट क्या होगी, ब्लीडिंग होगी, नाक से, मुंह से, गम से, स्किन से पूरा ऐसे रेड होके अजीब सा, मतलब स्किन ब्रूजिंग हो जाएगी पूरी, समझते हो। वो आपकी मसल्स जो है यहाँ से ऐसी दिखाई देने लगती है, लाल लाल से दिखाई देने लगती है, कई बार तो ऐसा लगता है बिल्कुल खून निकलने वाला है। तो ये होता है डेंगू हेमरेजिक फीवर में। समझ गए आप या नहीं समझे? समझ गए ना? तो ये आपको क्लासिक और हेमरेजिक के दोनों के सिम्टम्स को एक साथ मतलब याद करना है। ब्लीड किस में हुआ, किस में नहीं हुआ, ड्राई माउथ किस में होता है, ठीक है। तो आपने तीन पढ़े आज, कौन कौन से पढ़े तीन? रेबीज, हेपेटाइटिस एंड डेंगू और पोलियो पढ़ा है। चारों डिजीजेस को फिर से रिवाइज करिएगा, कम पढ़ाया लेकिन आपको रिवाइज करना है ताकि आपको सही से याद हो जाए, ठीक है। Thank you.